क्या आपको पता है कि हर पग बांधने वाले को सरदार क्यों कहा जाता है? तो आइए जानते हैं। गुरु गोविंद सिंह जी ने सिखों को सिंह कहा था, उनका सरनेम सिंह दिया था। तब तब उस समय सिखों को सिंह के नाम से पुकारा जाता, सिंह के नाम से जाना जाता था। महाराजा रणजीत सिंह के समय में सरदार शब्द का इस्तेमाल किया जाने लगा, तो यह शब्द अफगानियों से लिया गया था। एक बार महाराजा रणजीत सिंह की सेना का मुकाबला अफगानियों से हुआ। अफगानी जो कि उस समय बहुत ही शक्तिशाली योद्धा माने जाते थे, सिख भी उनकी बहादुरी की प्रशंसा करते थे और उन बहादुरी की सराहना करते थे। तो एक बार की बात है जब सिखों का सामना अफगानियों के साथ हुआ। अफगानियों ने सिखों के कुछ सिपाहियों को अपनी गिरफ्त में ले लिया और उन्हें कैदी बना लिया। तब सिख सिपाहियों ने सुना कि अफगानी सिपाही अपने दल के मुखिया को सरदार कह के बुलाते थे। सिखों पर सरदार शब्द का इतना गहरा प्रभाव हुआ, तब से सिखों ने अपने मुखिया को सरदार कह के बुलाना शुरू कर दिया। तो पहले सरदार शब्द दल के मुखिया और नेता के लिए ही इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन धीरे धीरे सभी सिख सिपाहियों सभी सभी सिखों के साथ सरदार शब्द का इस्तेमाल किए जाने लगा। सिखों को सरदार कहा जाने लगा। तो तब से लेकर आज तक हर एक पग बांधने वाले को सरदार कहा जाता है।